हेले दोस्तों कैसे हैं आप लोग तो आज हम देखने वाले हैं Google AdSense Pin Verify कैसे करते हैं तो जो यह आप लोग देख रहे हैं Google की तरफ से यह मुझे Pin जो है यह Received हो चुका है तो मैंने इसको चारो तरफ से तीनो तरफ से कट कर लिया है और आप देख सकते हैं यह मेरा Pin है यह नहीं करते हैं तो हमें इससे Payment Receive नहीं होगी तो यह Pin हमारे घर के Address पर Receive कब होता है तो Receive यह तब ही होता है जब हमारे Wallet में $10 का Earning हो जाता है उसके बाद ही हमें यह Pin हमारे Address पर Receive होता है Pin Address पर Receive होने के बाद हमें YouTube Studio में हमारा जो Google AdSense अकाउन होता है वहाँ पे Payment Address जो होता है B-Link का वहाँ पे Verify कैसे करते हैं यह हम देखते हैं चलो तो अभी हम Live Demo करके देखते हैं कि Pin कैसे Verify करते हैं तो हेलो गाइस चलो अभी हम देखते हैं कि Live Pin Verify कैसे करते हैं तो यह मेरा YouTube का चैनल है तो अभी हम देखने वाले हैं कि कैसे स्टार्ट करना है तो हम सबसे पहले क्या करेंगे Google AdSense हम अकाउंट ओपन कर लेंगे सबसे पहले हमें Simply Google पे Google AdSense लिखना है यह देखे गूगल Google AdSense Sorry guys, one second Google यहां पे हम देखेंगे AdSense अकाउंट हमारा already create किया हुआ है तो हम Google AdSense यहां login पर हमने क्लिक कर दिया है यह देखिए यह हमारा अकाउंट यहां पर open हो गया है तो यहां पर जैसे ही open हुआ है यहां पर देखिए लिखा हुआ है यहां पर warning दिख रही है कि your payments are on hold because you need to verify your address ठीक है तो अभी जो हमको पीन आ गया है तो हम कुछ नहीं करेंगे यहां पर दिखाए verify your billing address तो हमें simple से यहां पर verify पर क्लिक करना है और verify पर क्लिक करने के बाद हमें कुछ ऐसा डिस्प्ले होगा देखो यहां पर लिखाए कि address or verification enter the pin that we mail जूट और billing address पर हमें यह mail भी किया जाता है और यह हमें receive send address पर send भी किया जाता है तो अभी हम अपना pin डालते हैं 6663390 हमने अपना pin डाल चुके हैं और यहां पर लिखाए कि you have only three attempts हम three attempts ही कर सकते हैं हमें wrong नहीं डालना है अगर wrong hunt डालते हैं तो हमारा payment हमें फिर से recent pin करना पड़ता है और उसके बाद Google वाले हमें फिर से pin send करते हैं ठीक है तो हमने हमारे pin डाल दिया है 6663390 वह भी हम करते हैं submit हमने submit कर दिया है और यह हमारा address verification हो चुका है देखिए address verify हो चुका है अभी हम यहां पर refresh करके देख लेते हैं कि यह उपर वाला गया या नहीं गया रेट कलर का note ओके गाइस तो हमारा जो उपर जो रेट कलर का note आ रहा था address verification का वह अभी complete हो चुका है और वह done हो गया है ठीक है तो हमारा यह pin verify यहां पर खतम हो गया इसमें कोई बड़ा बड़ी बात नहीं थी बस Google adsense open करना है अगर हम open करते हैं तो तुरंत हमें home page पर ही हमें verify करने का एक pop-up दिखता है वहाँ पर हमें simply pin verify पिन एंटर करके हमें submit क्लिक करना होता है तो हमारा pin verify हो जाता है ओके गाइस thank you so much अगर कोई भी query रहा है तो आप मुझे comment किजिए मैं आपको guide करना हूँ है thank you guys